समक्ष बेठे हैं आदर्नी भाईया, साजन भाईया को नमन प्रणाम करती हूँ यहाँ पर जितने भी विद्वान कलाकार हैं उन सभी को और सबसे अच्छी बात यह है कि जिन दोनों महान विभूतियों के स्मृति में आज उन्हें स्मरन करते हुए आज इस सुधी आयोजन का आयोजन हुआ है उन दोनों ही महान विभूतियों के परिवार से आज उनका परिवार सामने बैठा और यही असली शद्धानजली है यही असली श्रोता हैं आपके जरीए वहां तक पहुँचे यह हम लोगों का सौभाग योगा मैं कभी कभी सोचती हूँ कि जो अपने जीवन काल में किमवदंती बन गए ऐसे दोनों श्रेष्ट गुनिजन उस्ताद बिसमिल्ला खासाब शद्धे महराजी मेरा बड़ा स्वभागी रहा है कि दोनों से व्यक्तिगत जुडाव रहा कहने और सुनाने के लिए आज गाना ना होता तो बड़े सारी किस्ते और कहानियां उनकी होती अंजू बैठी है उन्हें मालूम है कि बनारस घर आए भी न चले जाए तो फटकार के संग डाट पड़ जाती थी विंडम फॉल तक हम लोग साथ गए माहराज जी की तो कितनी बाते हैं बाटी चोखा की पाटी और खांसाब का तो सिर्फ इतना ही एक छोटा सा वाक्या जिससे आप ये देखें और समझें कि कलाकार सिर्फ गाना सीखने से और रियाज करने से भी नहीं बनता एक मन चाहिए 99 में जब पतिदेव यहाँ पर थे तो पहला काम यहाँ पर आए हम लोग सब से मिलने गए खांसाब के यहाँ भी गए उसके बाद गाहे बगाहे एक दो जगह कारिक्रम में मुलाकात हो गई वो दिन था साल भर भेंट नहीं हुए इस बीच में इनकी वारता जरूर होती रही लखनों में किसी कारिक्रम के लिए रात में खबर आई कि बनारस से इनका तबादला मेरट को हो गया हजजिल अधिकारी हम लोग को तो पहले ही पता चल जाता है रात में तो हम लोग तो शांत थे सुबह सो करके उठे और साड़े छे साथ बज़े कोठी पे अरदली ने कहा कि साहब जल्दी चलिए बाहर बिसमिल्ला खासाब आए और सुबह साथ बज़े मुझे आदे वैन थी मारूती वैन उसमें सब लोग भर करके छे साथ लोग मैं तो जैसी हालत में थी हमको यकीनी नहीं कि खासाब क्यों आए और वो बिलकुल इतने दुखी बोले बिटिया ये गजब हो गया बनारस से कैसे जा रही हो और मैं सोचती रहे कि वो हमसे क्या मतलब बात भी नहीं होती थी लेकिन ऐसे थे और डेड़ घंटा हमाई पास वीडियो रिकॉर्डिंग है न सिरु बैठे कितना सुना मुझसे खुद भी कहा और मैं अपने मन में एक बहुत बड़ी सीख लेकर गई कि बड़पन इतना बड़ा दिल एक समवेदन्शिल रिदे तब जाकर कैसे विभूतियां बनती हैं जैसे पंडित किशन महराजी थे या उस्ताद बिस्मिल्ला खाह साब थे मैं धीरे धीरे हिचक करके जब मैं अप्पा जी से सीख कर गा रही थी ऐसा भी अवसर आया है कि बिस्मिल्ला कि अप्पा जी हमारी गुरु गा रही है महराजी तबले पे हैं अलाप लेने की जब बारी आय बोल बनाने की तो वो हमको आँक सा इशारा करते थे चलो आगे बढ़ो अलाप बनाओ तो हम घबडाहट के मारे की अप्पा जी जब तक इशारा ना करें हम कैसे कर बोले नहीं करो करो धीरे धीरे हिचक खुली और उनके जनम दिन पे तीन सितंबर को बड़ा जलसा करते थे मुझे याद है और मुझे मुलाया मेरट से गाने मैं जब गा कर उठी उनकी ही एक सीख मैंने याद करी थी उन्होंने मुझे कहा तुम गुरू से इतना डरती हो मंच पे बैठो तो ये समझ लो कि जो तुम मंच पे हो तो तुम राजा बाकी सब प्रजा यही एक सिद्धान थे कलाकार का और उस कारिक्रम में अप्पा जी भी थी महराज जी भी थे हमने जैसा उल्टा सीधा आता था सुना दिया महराज जी खड़े हुए बोले गाने के बारे में तो सब कुछ हम कहेंगे गुरू भी उनकी वैठी है लेकिन एक बात हमें बहुत अच्छी लगती मालिनी शेरनी की तरह गाती है और वो मुझे कभी बात नहीं भूलती कि उनको वो खुद दबंग थे निर्भीक थे और मुझे लगता था कि महिलाओं के लिए एक अवगुण है लेकिन उनका बड़ा मेरे उपर आशिरवाद है और इसलिए जब खबर मिली थी तो मैं तुरंत दोड़ी हुई आई थी और बस आज मैं शिवेंद्र सिंग को रागीरी को हृदय से एक आशिरवाद और बधाई शुबकामना देनाचारियों की नए बच्चों के सामने आपने जो इनको जीवन्त करके खड़ा किया है हमने भी विंध्याचल में जब पहली बार सुना था आप लोगों को छे साल की उमर में तो यही सोचते थे कभी पाउं की धूल पाले उनकी और आज मेरा सौभाग यह है कि पदमिश्री प्राप्त करने के बाद काशी में पहला कारिक्रम है तो मैं आप लोगों को समर्पित करती हूं क्योंकि आपकी वज़ा से मुझे मेरी गुरू मिली दिशा देने वाली मिली कारिक्रम की शुरूबाद मुझे मालू मैं यहां सभी आये हैं और बहुत कुछ सुनने आये हैं सब होगा मैं धृष्टता कर रही हूं आपके सामने ठुम्बरी से शुरूबाद कर रही हूं मिश्र देश में सब्सक्राइब कर रही हूं भाईया हर्मोनियम तो सुना ही ने दे रही हूं तब ले कभी हूं मोनीटर पर दे दिजीए हा मोनीटर पर आपका देखे आरे कर दो हा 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 ह हा ह हा कर दो कर दो ए मार्ण कारी बदरिया भरिसें कारी बदरिया भरिसें ए माँ कारी बदरिया बरसे पिया नहीं आए पिया नहीं नहीं हाए ए माँ कारी बदरिया बरसे ए माँ कारी बदरिया बरसे पिया नहीं आए पिया नहीं आए पिया नहीं आए पिया नहीं आए ए माँ कारी बदरिया बरसे ए माँ कारी बदरिया बरसे ए माँ कारी बरसे पिया नहीं आए पिया बरसे पिया बरसे पिया नहीं आए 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 माँ कारी बदरिया बरसे ए माँ कारी बदरिया बरसे ए माँ कारी बदरिया बरसे ए माँ कारी बदरिया बरसे आ, पियान नहीं आ, पियान नहीं आ, करी बदरिया, करी बदरिया पाला पादिस्त Yeah पारे बदरिया भरसे पारे बदरिया भरसे पारे बदरिया बदरिया पारे बदरिया भरसे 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 जो जो पारे बदरिया भरसे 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 मैं कभी-कभी सोचती हूं कि जो अपने जीवन काल में किमवदंती बन गए ऐसे दोनों श्रेष्ट गुनिजन उस्ताद बिस्मिल्ला खां साब शद्धे माहराज जी मेरा बड़ा सवभाग ए रहा है कि दोनों से व्यक्तिगत जुडाव रहा कहने और सुनाने के लिए आज गाना ना होता तो बड़े सारी किस्ते और कहानिया उनकी होती अंजू बैठी है उन्हें मालूम है कि बनारस घर आए बीना चले जाए तो अब फटकार के संग डाट पड़ जाती थी विंडम फॉल तक हम लोग साथ गए महराज जी की तो कितनी बातें बाती चोखा की पाटी और खासाब का तो सिर्फ इतना ही एक छोटा सा वाक्या जिससे आप ये देखें और समझें कि कलाकार सिर्फ गाना सीखने से और रियाज करने से भी नहीं बनता एक मन चाहिए निन्यानबे में जब पतिदेव यहां पर थे तो पहला काम यहां पर आये हम लोग सबसे मिलने गए खासाब के यहां भी गए उसके बाद गाहे बगाए एक दो जगह कारिक्रम में मुलाकात हो गई वो दिन था साल भर भेंट नहीं हुए इस बीच में इनकी वारता जरूर होती रही लखनों में किसी कारिक्रम के लिए रात में खबर आई कि बनारस से इनका तबादला मेरट को हो गया हजजिलादिकारी हम लोग को तो पहले ही पता चल जाता है रात में तो हम लोग तो शांत थे सुबह सो करके उठे और साड़े छे साथ बज़े कोठी पे अरदली ने कहा कि साहब जल्दी चलिए बाहर बिसमिल्ला खासाब आए और सुबह साथ बज़े मुझे आदे वैन थी मारूती वैन उसमें सब लोग भर करके छे साथ लोग मैं तो जैसी हालत में थी हमको यकीन ही नहीं कि खासाब क्यों आए और वो बिल्कुल इतने दुखी बोले बिटिया ये गजब हो गया बनारस से कैसे जा रही हो और मैं सोचती रहे कि वो हमसे क्या मतलब बात भी नहीं होती थी लेकिन ऐसे थे और देड़ घंटा हमाई पास वीडियो रिकॉर्डिंग है न सिर्व बैठे कितना सुना मुझसे खुद भी कहा और मैं अपने मन में एक बहुत बड़ी सीख लेकर गई कि बड़पन इतना बड़ा दिल एक समवेदन शिल रिदे तब जाकर कैसे विभूतियां बनती हैं जैसे पंडित किशन महराजी थे या उस्ताद बिस्मिल्लाग खास आप थे मैं धीरे धीरे हिचक करके जब मैं अपपा जी से सीख कर गा रही थी ऐसा भी अवसर आया है कि बिस्मिल्लाग कि अपपा जी हमारी गुरुगा रही है महराजी तबले पे हैं अलाप लेने की जब बारी आयब बोल बनाने की तो वो हमको आँख सा इशारा करते थे चलो आगे बढ़ो अलाप बनाओ तो हम घबडाहट के मारे कि अपपा जब तक इशारा ना करें हम कैसे काई बोले नहीं करो करो धीर धीर हिचक खुली और उनके जनम दिन पे 3 सितंबर को बड़ा जलसा करते थे मुझे याद है और मुझे मुलाया मेरट से गाने मैं जब गा कर उठी उनकी ही एक सीख मैंने याद करी थी उन्होंने मुझे कहा तुम गुरू से इतना डरती हो मंच पे बैठो तो ये समझ लो कि जो तुम मंच पे हो तो तुम राजा बाकी सब प्रजा यही एक सिधानत है कलाकार का और उस कारिक्रम में अपपा जी भी थी महराज जी भी थे हमने जैसा उल्टा सीधा आता था सुना दिया महराज जी खड़े हुए बोले गाने के बारे में तो सब कुछ हम कहेंगे गुरू भी इनकी बैठी है लेकिन एक बात हमें बहुत अच्छी लगती मालिनी शेरनी की तरह गाती है और वो मुझे कभी बात नहीं भूलती कि उनको वो खुद दबंग थे निर्भीक थे और मुझे लगता था कि महिलाओं के लिए एक अवगुण है लेकिन उनका बड़ा मेरे उपर आशिरवाद है और इसलिए जब ख़बर मिली थी तो मैं तुरंट दोड़ी हुई आई थी और बस आज मैं शिवेंद्र सिंग को रागीरी को हृदे से एक आशिरवाद और बधाई शुबकामना देनाचारियों की नए बच्चों के सामने आपने जो इनको जीवन्त करके खड़ा किया है हमने भी विंध्याचल में जब पहली बार सुना था आप लोगों को छे साल की उमर में तो यही सोचते थे कभी पाउं की धूल पाले उनकी और आज मेरा स्वभाग यह है कि पदमिश्री प्राप्त करने के बाद काशी में पहला कारिक्रम है तो मैं आप लोगों को समर्पित करती हूं क्योंकि आपकी वज़ा से मुझे मेरी गुरू मिली दिशा देने वाली मिली आप नहीं होते काशी नहीं होते तो हम वहीं धूल की तरह कहीं पड़े होते आज मेरी गूरू को भी प्रणाम करती हूँ जो आज इसी नगर में भी है और आप सभी को नमन करते भी शुरू कर रही हूँ कारेक्रम की शुरूबात मुझे मालूम है यहाँ सभी आये हैं और बहुत कुछ सुनने आये हैं सब होगा मैं ध्रिश्टता कर रही हूँ आपके सामने ठुमरी से शुरूबात कर रही हूँ मिश्रदेश में सब्सक्राइब कर रही हूँ भाया हर्मोनियम तो सुनाई नहीं दे रही हूँ तबले कभी हूँ मॉनीटर पे दे दीजे हां मॉनीटर पे अपके सामने आपके सामने आपके सामने कर दो कर दो एमान करि बातरियाबरर्से करि बातरियाबरर्से करी बदरिया बरसे करी बदरिया बरसे पिया नहीं पिया नहीं हाए पिया नहीं हाए करी बदरिया बरसे करी बदरिया बरसे करी बदरिया बरसे करी बदरिया बरसे पिया नहीं हाए करी बदरिया बरसे करी बदरिया बरसे बारीप से झाल दियान बराष से यमा कईरीब दियान बरेजन बरेज़र कारीब दियान कईरीब दियान बदरिया बरसे कारे मौंका बदरिया कारे बदरिया बरसें परसें कर बदरिया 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 पिया नहीं आए पियार नियों मार कारी बदरिया बरेस्टे पियार नहीं पियार नहीं कारी बदरिया बरेस्टे कारी बदरिया बरेस्टे कारी बेस्टे कारी बेस्ट्डे कारी बजरिया बरसे कारी बजरिया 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 कारी बजरिया बजरिया जो जो पपिता बजरिया बजरिया जो जो पपी हाई पपी हाई पपी हाई जो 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 पपी हाई पीओ पीओ करदा पीओ पीओ करदा जो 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 पपी हाई जो जो पपी हाई कि यू भी य व okay पी यू पी कि कि लिए बी बी कर